इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी इस जर्रा लेक टैबलेट सिलफोन ले और या नामक दवाओं के वर्ग से संबंधित है और इसका इस्तेमाल वयसकों में टाइब दो डायबिटीज मेलिटिस के इलाज में किया ज सकता है दिन के पहले भोजन से पहले या पहले भोजन के साथ इसे लिया जाना चाहिए अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज इसे नियमित रूप से एक ही समय पर लें आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर आपके खुन में शुगर के स्तर के अनुसार बदल सकता है अगर आप अच्छा महसूस कर रहे हैं या आपके बलड शुगर का स्तर नियंत्रित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें यदि आप अपने डॉक्टर से परामर्ष के बिना इसे बंद कर देत हैं तो आपके बलड ग्लूरोज का स्तर बढ़ सकता है जिससे आपको डाइबिटीज की जटिलताओं जैसे कि किड्नी खराब होना अंधापन तंत्रिका से जुड़ी समस्याएं और अंगों के डैमेज होने का खत्रा हो सकता है याद रखे कि यह दवा इलाज का केवल एक ह जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार स्वस्थाहार और नियमित व्यायां भी शामिल होना चाहिए आपकी जीवन शेली डाइबिटीज को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है इस दवा को लेने के सबसे आम साइड इफेक्ट्स में लो बलड शुगर लेवल यानि की हाइपोग्लाइसीमिया, जी मिचलाना, सिर्दर्द और चक्कर आना शामिल हैं। सुनिश्चित करें कि आप लो बलड शुगर लेवल के लिक्षाओं जैसे की पसीना आना, चक्कर आना, सिर्दर्द और कपकंपी आदी को पहचानते हैं और जानते हैं कि उनसे कैसे निपटना है, इसकी रोकथाम के लिए हमेशा नियमित रूप से भोजन करना और ग्लुकोस का तेजी से काम करने वाला स्रोत जैसे कि शुगर वाले खाद्य पदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है। शराब पीने से आपका हॉमोनल बीमारियां थी तो अपने डॉक्टर को बताएं क्यूंकि हो सकता है कि यह उप्यूक न हो। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। आपके ब्लड शुगर लेवल की नियमित रूप से जा लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद